अपनी चरम सीमा पर है लेकिन इस शो की सीमा खत्म होने से पहले कुछ कंटेस्टेंट अपनी सीमा क्रोस कर चुके हैं यहां हम बात कर रहे हैं उन दो कंटेस्टेंट की जो घर में एक केकडे और दूसरा बैल बुद्धी के नाम से जाना जाता है दरसल घर में काकोटरी की सजा काट रहे अर्शी, विकास और आकाश रात को बाद कर रहे थे वहीं जेल की सीधियों पर पुनीश, प्रियांक और लव बैठे थे इस बीच आकाश ने लव को धोखे बाज और जीरो कहा जिस पर लव ने कहा कि तुझे ऐसा तोडूंगा जुड नहीं पाएगा वहीं आकाश ने लव से कहा कि मुझे इतना तोड़ना कि मुझे मेरे बाप के पास भेज देना इसके बाद विकास खड़े होते हैं और आकाश की जैकेट को वाश्रूम में फेंक कर वापस आ जाते हैं वहीं आकाश भी विकास की जैकेट को पहले फाड़ने की कोशिश करते हैं लेकिन उसके बाद वे उसे वाश्रूम में फेंकने चले जाते हैं वहीं आकाश के वाश्रूम में जाते ही विकास वाश्रूम का गेट लॉक कर देते हैं थोड़ी देर बाद आकाश बाहर आकर विकास से लड़ते हैं इसके बाद तो दोनों में ऐसी हाथा पाई होती है कि बिग बॉस ने दोनों का रवय या देख कमफेशन रूम बुला लिया बिग बॉस ने दोनों के खराब रवय एके चलते फटकार लगाई और वापस जेल भेज दिया खिर घर के ताजा माहौल की बात करें तो फिलहाल हिना खान कैप्टन बन चुकी है बतादें कि कैप्टन सी के लिए खड़े हुए चार दावेदारों में से हिना अकेली कैप्टन बन कर आई है लेकिन इसके पीछे भी प्रियांक और लव की बड़ी चाल थी जो हिना खान दे से समाज पाइं